जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल NURSING MANIA में। जी हाँ दोस्तों, आ गया मैं फिर से और एक नर्सिंग स्टाफ की भर्ती लेकर के आपके लिए। जी हाँ दोस्तों, NPSC Staff Nurse Pharmacist Recruitment 2023, मतलब कि एनपीएससी मतलब कि Nagaland Public Service Commission. जी हाँ दोस्तों, नागालैंड सर्विस कमीशन की ओर से आपके लिए उनासी पदों पे भर्ती टोटल आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, उनासी पदों पे भर्ती आ चुकी है, जिसमें हम बात करेंगे स्टाफ नर्स की भर्ती, फार्मासिस्ट, ठीक है, इसमें 2023 का नोटिफिकेशन आ चुका है, जिसका ऑनलाइन मोड है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जिसका ऑनलाइन मोड है 3 अप्रैल 2023 से 30 अप्रैल 2023 तक इसके फॉर्म शुरू रहना है। जी हाँ दोस्तों, पूरे वीडियो को हम डिटेल में देखेंगे, तो फटाफट आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ताकि आपको हर एक वीडियो की इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके और आप कोई भी भर्ती से ना छूट सके। जी हाँ दोस्तों, हम आगे वीडियो में बात करते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेकर के। देखिए दोस्तों, ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो ऑर्गेनाइजेशन का नाम है Nagaland Public Service Commission NPSC, ठीक है। नाम ऑफ रिक्रूटमेंट है स्टाफ नर्स की पोस्ट है और फार्मासिस्ट की पोस्ट है, ठीक है। एडवर्टाइज नंबर ये आपको ध्यान में रखना है। जी दोस्तों, तो टोटल वैकेंसी है उनासी, सेवेंटी नाइन। जी दोस्तों, जॉब की लोकेशन आपको नागालैंड मिलना है। सैलरी आपको 20,200 से लेके तो 1,77,500 तक आपको सैलरी दी जाना है। जी दोस्तों, लास्ट डेट है आपकी 30 अप्रैल। जी हाँ दोस्तों, ध्यान दीजिए, तीन, 30 अप्रैल 2023 इसकी लास्ट डेट है। Mode of application, application mode इसका ऑनलाइन है। आपको कहाँ जाके फॉर्म फिलअप करना है वो एक ऑफिशियल वेबसाइट आप देख लीजिए। जी हाँ दोस्तों, आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है N P S C dot Nagaland dot G O V dot in पर जाके आपको ये फॉर्म सबमिट करना होगा। आगे हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे बात कर लेते हैं। और देखिए दोस्तों, फॉर्म फिलअप के आपको चार्जेस कितना देना है, आपको चार्जेस देना होगा 300 रुपये और कन्वेंसिव फीस आपको 25 रुपीज़ देना होगा। पेमेंट मोड ऑनलाइन है। NPSC Staff Nurse Pharmacy Recruitment payment can be आप डेबिट कार्ड से कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड से और नेट बैंकिंग से इसका पेमेंट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, और हम आगे वीडियो में बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर। देखिए दोस्तों, हम बात कर लेते हैं एज लिमिट की। एज लिमिट को लेकर के 21 साल से 30 साल आपकी एज होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, 21 साल से 30 साल तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एज काउंट होगी 1 जनवरी 2023 से लेकर आपकी एज काउंट होना है। जी हाँ दोस्तों, हम क्वालिफिकेशन की बात करते हैं अकॉर्डिंग टू वैकेंसी, किन पोस्टों पे कितने वैकेंसी है और क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है। ठीक है दोस्तों, वेटनरी असिस्टेंट सर्जन की 5 पोस्ट है। आपके पास qualification B, B V S C and H and B V S C होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, मेडिकल ऑफिसर की 2 पोस्ट है जी, जिसके बाद आपको, अ, bachelor of science H B V S C, ठीक है। ड्रग इंस्पेक्टर की एक पोस्ट है, आपके पास बी फार्मेसी होना चाहिए। फार्मासिस्ट की और 50 पोस्ट टोटल, आपके पास डिग्री होना चाहिए या डिप्लोमा होना चाहिए। मतलब कि आपका कहने का मतलब ये है कि आपके पास डी फार्म होना चाहिए या तो फिर बी फार्म होना चाहिए या तो फिर एम फार्म होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, स्टाफ नर्स की बात करते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट, तो 21 पोस्ट है इसमें टोटल। जी एन एम हो तो भी आपको चलेगा, बी एस सी नर्सिंग हो तो भी चलेगा और एम एस सी नर्सिंग हो तो भी चलेगा। मतलब कि नर्सिंग फील्ड का डी, सिर्फ एन एम छोड़ के जो भी डिप्लोमा और बैचलर डिग्री से मास्टर डिग्री से इसमें आप एलिजिबल हो दोस्तों, और किसी भी तरीके से आपके पास से एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। आगे हम वीडियो में बात कर लेते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर।
देखिए दोस्तों, इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, आप फॉर्म सबमिट करोगे, ठीक है, जिसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा, मतलब कि आपका होगा CBT test, computer based test इसमें होना है, ठीक है। इसके बाद आपका रिजल्ट लगेगा, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल एग्जामिनेशन भी आपका इसमें होना है। जी हाँ दोस्तों, मेडिकल एग्जामिनेशन में भी कुछ नहीं, बस नॉर्मल चीज़ें चेक की जाती है। फिर आगे वीडियो में बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर। तो ठीक है दोस्तों, डेट ध्यान में रखिएगा, ठीक है। लास्ट डेट इसकी तीस अप्रैल है, तीस अप्रैल दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट है। फॉर्म सबमिट करना ना भूलिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा तो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।